नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी Mutual fund के बारे में जानना चाहते हैं कि Mutual fund क्या है, एसआईपी क्या होती है और आप अपना पैसा कहाँ पे लगाएं अपने जो वर्तमान निवेश को छोड़ के? तो अगर म्यूचुअल फंड्स के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आपको एक बुक रिकमेंड करता हूँ, 108 question answer on mutual fund and SIP, जिसको की, की कीमत निन्यानवे रुपये है। अगर आप इस किताब को ख़रीद के पढ़ते हैं तो आपकी आधी प्रॉब्लम तो वैसे ही सॉल्व हो जाएगी। बाकी क्योंकि आज हम Mutual fund के ऊपर बात करेंगे और Mutual fund में इक्विटी Mutual fund के ऊपर बात करेंगे। वैसे Mutual fund चार टाइप के होते हैं। इक्विटी Mutual fund होते हैं जो SHare MARKET में पैसा आपका लगाते हैं। दूसरा होता है डेट फंड, जो कि गवर्नमेंट और सरकारी योजनाओं में कॉर्पोरेट जो डेट होता है उनकी और सरकारी योजनाओं में पैसा लगाते हैं। बैलेंस फंड में ऊपर के दोनों टाइप के योजनाओं में पैसा लगता है। एक होता है गिल्ट फंड, जो कि सरकारी योजना में आपका पैसा होता है, सबसे सेफ भी माना जाता है। तो ये कुछ आपको टाइप बताए, पर आज इस वीडियो में हमारा मेन उद्देश्य है कि Mutual fund आपका पैसा कहाँ लगाते हैं और किस तरीके से आपको Mutual fund में पैसा लगाने से फ़ायदा होता है। तो इस वीडियो में आपको मैं यही बताऊंगा। और इस वीडियो में टॉप जो है मैं फाइव फंड के, ये मैंने आप लिए तो एट फंड है, पर मैं टॉप फाइव फंड के बारे में आपको बताऊंगा उनका पैसा कहाँ कहाँ लगा हुआ है और कितने परसेंट उन्होंने मार्केट से क्या माल उठा रखा है। और ये वीडियो देखने के बाद आप बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। ओवरऑल मेरा प्रोस्पेक्टस SHare MARKET के ऊपर ही है, तो अगर आप SHare MARKET में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कौन से share चूज़ करने हैं वो भी आपको आइडिया यहाँ से लग जाएगा, क्योंकि जो fund manager बैठे हुए हैं वो बहुत ही अच्छे फंड चुनते हैं, बहुत ही अच्छे share चुनते हैं। तो इस वीडियो शुरू करने से पहले एक बार आपसे फिर मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन भी लगा दें, जिससे कि सबसे पहले मेरी वीडियो आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। इसमें सबसे पहला आपको दिखा रहा है Mirae Asset India equity regular fund. इसका अगर आप देखेंगे तीन साल का रिटर्न तो 18% से ज़्यादा रिटर्न दिया है। एक साल में इसने 9% से ऊपर, छः महीने में 11% से ऊपर रिटर्न इसने दिया है। और इसी के साथ अब इसकी, इसके ऊपर बात करते हैं इसी के। अच्छा चलिए नेक्स्ट आपको मैं बता देता हूँ। इसके बाद है Motilal Oswal multi cap 35 regular growth fund, इसका भी 15% का तीन साल का है। इसके बाद SBI Magnum multi cap growth fund, इसका 14.36 का इसका रिटर्न है, इसका भी अच्छा है। और कोटक स्टैंडर्ड मल्टी कैप ये है ग्रोथ फंड, इसका 17% से ज़्यादा का है, इसकी रेटिंग 5 की रेटिंग है। Aditya Birla Sun Life equity growth, इस फंड की 16.54% का तीन साल में इन्होंने रिटर्न दिया है। तो ये रिटर्न आपको तीन साल के मैंने आपको बता दिए हैं और आपको बताना चाहता हूँ इन्हीं पांच फंडों के बाकी भी और भी फंड हैं, इनको आप अगर चाहें तो मनी कंट्रोल पर जाके देख सकते हैं, पर मैं इन पांच फंड की बात करूंगा और इनमें कहाँ कहाँ पे इन्होंने share उठा रखा है, कि कौन कौन सा share उठा रखा है।
तो सबसे पहले फंड की बात करेंगे, Mirae Asset equity India fund regular, ये ग्रोथ, तो ये फाइव स्टार रेटिंग है। इसने HDFC BANK का आठ से नौ परसेंट माल उठा रखा है, रिलायंस का पाँच से छः परसेंट इन्होंने रिलायंस लिया है, आईसीआईसीआई बैंक पाँच से छः percent, Axis bank, SBI, L and T, Infosys, TCS, ITC, Kotak Mahindra bank, इस टाइप से इन्होंने इतने का आठ परसेंट से लेके और तीन परसेंट तक माल उठा रखा है। इसका परसेंटेज का मतलब ये नहीं है कि उन्होंने स्टॉक का उठाया, इन्होंने अपने portfolio में इस तरीके से इसको मैनेज कर रखा है इन फंडों को। इसके बाद जो बाकी है और भी अदर इनकी होल्डिंग होती है। अब नंबर दूसरे पे हम चलते हैं। इस फंड का नाम है Motilal Oswal multi cap thirty five regular fund. इसकी भी स्टार रेटिंग फाइव है और ये एच डी एफ सी का इन्होंने नौ से दस परसेंट माल उठाया है, एच INFOSYS छः परसेंट, एक्सिस बैंक का छः परसेंट, एच डी एफ सी जो फाइनेंस है उसका छः परसेंट, एल एन टी इन्होंने छः परसेंट लिया है, आर बी एल बैंक चार से पाँच परसेंट, मारुति सुजुकी भी इन्होंने उठा रखा है, ये ऑटो सेक्टर की कंपनी है, इंडसइंड बैंक, BAJAJ फाइनेंस और इसके साथ में इन्होंने TCS भी ले रखा है। तो अब नेक्स्ट अगर फंड की बात करते हैं तो इस फंड का है नाम S B I Magnum multi cap fund. ये जबकि नाम से ही आपको शो होता है मल्टी कैप, इसकी स्टार रेटिंग फोर है और इसमें एच डी एफ सी आठ परसेंट, INFOSYS सात परसेंट, एक्सिस बैंक तीन percent, I T C, L and T, Kotak Mahindra bank, Gujarat state Petronet L limited, S B I, Colgate, I C I C I bank, ये इन्होंने माल उठा रखा है। अब आपको नेक्स्ट अगर फंड की बात करता हूँ तो नेक्स्ट फंड आपका आता है Kotak standard multi cap regular fund plan. इसकी जो है रेटिंग स्टार रेटिंग फाइव है। इन्होंने भी H D F C bank सात परसेंट, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को सात परसेंट, आई सी आई सी आई बैंक छः percent, Axis bank, S B I, L and T, Infosys, T C S, R B L और पेट्रोनेट एल एन जी को भी इन्होंने छः परसेंट से लेके और टू पॉइंट सिक्स परसेंट तक उठा रखा है। अब ये लास्ट जो फंड की मैं बात करूंगा, Aditya Birla Sun Life equity fund, इन्होंने क्या उठाया है इनका भी देख लिया। H D F C bank नौ percent, I T C four percent, I C I C I bank आठ परसेंट, डॉक्टर रेड्डी इन्होंने थोड़ा डाइवर्सिफाई ज़्यादा कर रखा है, डॉक्टर रेड्डी को भी इन्होंने ले रखा है, Tata steel, take Mahindra, Infosys, Tata chemical और इन्होंने अपने खुद के फंड को भी होल्ड कर रहे हैं, और BAJAJ फाइनेंस, ये फंड इन ये उठा रहे हैं। अब मैं बताता हूँ इन सब में कॉमन क्या है। तो अगर इन सब में कॉमन की आप बात करेंगे तो आपको H D F C bank, bank की बैंकिंग सेक्टर से, रिलायंस एनर्जी सेक्टर से, एल एन टी जो है कंस्ट्रक्शन सेक्टर से, I C I C I bank banking, S B I banking, Axis bank banking, Infosys और TCS technology sector की हैं, I T C F M C G, Kotak Mahindra bank banking sector, R B L bank, H D F C finance की तरफ से है, और पेट्रोनेट एल एन जी ये गैस और एनर्जी सेक्टर का आप मान लीजिए, BAJAJ फाइनेंस ये फाइनेंस, ये तो ये कॉमन है लगभग हर पोर्ट portfolio में। इनमें से कुछ ना कुछ आपको तीन से चार पाँच share आपको हर portfolio में मिल जाएंगे। इसका मतलब है अगर आपको अगर SHare MARKET से माल उठाना है तो आप भी अगर इन्हीं शेयरों को उठाते हैं तो ये आपके लिए भी बहुत फ़ायदे का सौदा हो सकता है। HDFC BANK को Reliance Industries, L N T, I C I, Infosys, T C S, I T C, Kotak Mahindra bank, H D F C finance, यही आप अगर उठा के अपना portfolio बनाते हैं तो आपको ज़्यादा किसी एक्सपर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये उन लोगों ने बनाए हैं जो fund manager बहुत ही माने हुए fund manager हैं, उन लोगों के द्वारा चुने हुए स्टॉक्स हैं। और ये इक्विटी का है, क्योंकि मेरा एक्चुअली जो मेन मोटो रहता है SHare MARKET से, मैं कौन सा मार्केट से share पिक करें, तो ये पिक आप, आपको मेरी तरफ से है। यही आप अगर उठा लेते हैं जो आठ दस share बारह share हैं तो आपको कहीं ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। और ये शायद मेरे साथ निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स दोनों के share हैं, सबसे बेस्ट सिलेक्शन यही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप मेरे को सर्च करना चाहते हैं तो YouTube dot com Vinay Sengar और एस Vinay Sengar आप टाइप करेंगे तो सबसे ऊपर मैं ही आपको मिलूँगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका एक बार पुनः धन्यवाद।